भले ही कटरीना कैफ विकी कौशल की दुल्हनिया बन गई हों, लेकिन अब भी सलमान खान उन्हें अपनी तरफ खींचने का कोई मौका नहीं छोड़ते। शादी के बाद कटरीना कैफ अपने पति विकी के साथ पहला वैलेंटाइन डे मनाने वाली थी। जाहिर सी बात है कि ये पहला वैलेंटाइन विक्की और कटरीना दोनों के लिए बहुत खास है, लेकिन इस वैलेंटाइन में सलमान खान ने ऐसी खटाई डाल दी कि विक्की और कटरीना का ये सपना टूट कर बिखर गया है। दरअसल शादी से पहले कटरीना रशिया से टाइगर थ्री की शूटिंग करके वापस लौटी थी। कहा जा रहा था कि शादी के बाद वो फटाफट शूटिंग फिर से शुरू कर देंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। कोरोना की वजह से टाइगर थ्री की शूटिंग बार बार टलती रही, लेकिन अब कोरोना के केस कम होते ही सलमान ने फरमान जारी कर दिया है कि वो पाँच फरवरी से शूटिंग शुरू करेंगे और ये शूटिंग दिल्ली में होगी। बताया जा रहा है कि बीस दिनों तक लगातार सलमान और कटरीना दिल्ली में शूट करेंगे। क्योंकि कोरोना की वजह से फिल्म का काफी नुकसान हो चुका है, इसलिए बिना छुट्टी लिए दोनों को शूटिंग करनी होगी। ऐसे में चौदह फरवरी को वैलेंटाइन डे के मौके पर कटरीना सलमान खान के साथ दिल्ली में होंगी। भले ही विकी कटरीना को सलमान के हाथों से छीन कर ले गए हों, लेकिन सलमान भी कुछ कम नहीं है। उन्होंने ऐसा शूटिंग का शेड्यूल फंसा दिया कि चाह कर भी विकी कुछ नहीं कर पाएंगे। कटरीना और विकी का पहला वैलेंटाइन सलमान ने तबाह कर दिया है।